पिछले क्लास में आपको बताया गया था स्टोइचियोमेट्रिक कंपाउंड और Non stoichiometric compound. आपने देखा कि स्टोइचियोमेट्रिक कंपाउंड एक ऐसा कंपाउंड होता है जिसमें केटायन और एनायन का रेशियो एग्जैक्ट वही होता है जो मॉलिक्यूलर फार्मूला में केटायन और एनायन का रेशियो होता है, और यदि एग्जैक्ट नहीं है तो उसी को हम लोग बोलेंगे Non stoichiometric compound. तो स्टोइचियोमेट्रिक कंपाउंड और Non stoichiometric compound को समझ के ही हम stoichiometric defect, Non stoichiometric defect, ये दो डिफेक्ट्स पढ़ सकते हैं। इंप्यूरिटीज डिफेक्ट एक डिफरेंट टाइप का डिफेक्ट है जिसको नॉर्मली ऐसे भी समझा जा सकता है। फिर आपको स्टोइचियोमेट्रिक defect के बारे में बताया गया कि स्टोइचियोमेट्रिक defect एक ऐसा डिफेक्ट होता है जिसमें डिफेक्ट भी आएगा लेकिन कंस्टी लेकिन सॉलिड का स्टोइचियोमेट्री डिस्टर्ब नहीं होगा। और इसके अंतर्गत आपको बताया गया कि ये दो तरह का होता है, एक होता है Schottky defect और एक होता है Frenkel defect. तो सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे एक नंबर या ए नंबर शायद दे के लिखे आप लिखे हैं Schottky defect. डालिए तो हेडिंग ए नंबर लिखिए Schottky defect. देखिए Schottky defect क्या होता है, इसको पहले वर्बली समझते हैं। Schottky defect किसी सॉलिड में एक ऐसा डिफेक्ट होता है जिसमें इक्वल नंबर में केटायन और एनायन अपने नॉर्मल लैटिस साइट से अनुपस्थित रहता है। मतलब जिसको जहां पर होना चाहिए था वही है, लेकिन कुछ जगह पर केटायन और कुछ जगह पर एनायन अपने जगह पर नहीं है, और ये समान संख्या में नहीं है, मतलब जितना केटायन मिसिंग है उतना ही एनायन मिसिंग है। तो यदि किसी सॉलिड में इस तरह का इंपरफेक्शन आता है या डिफेक्ट आता है तो इसी को हम क्या बोलते हैं, Schottky defect. देखिए लिखा हुआ है when same number of cations and anions are missing from the normal lattice site is called Schottky defect. जिस जगह पे, जिस नॉर्मल साइट पे केटायन और एनायन को होना चाहिए था, लेकिन यदि इक्वल नंबर में केटायन और एनायन वैकेंसी क्रिएट कर रहा है, यानी इक्वल नंबर में केटायन और एनायन अपने जगह पर नहीं है, तो वैसी स्थिति में जो डिफेक्ट एराइज होता है उसी डिफेक्ट को हम क्या बोलते हैं, Schottky defect. तो सबसे पहले इसको डिफाइन कीजिए। तो।
यहां तक लिखेंगे, उसके बाद आप रुकेंगे। इसको अब आप बेहतर होगा थोड़ा फिगर में समझिए। चेंज करो इसे, अब चेंज करें। देखिए थोड़ा इसको, तो इसको देखो यहाँ अभी हम दो डिफरेंट फिगर बनाएंगे। एक में हम परफेक्ट सॉलिड को दिखाएंगे और एक ऐसा फिगर होगा जिसमें Schottky defect को दिखाया जाएगा। सबसे पहले जानिए कि स्टोइचियोमेट्रिक और Non stoichiometric defect जो होता है ये आयनिक सॉलिड में क्रिएट होता है, पहली बात। और आयनिक सॉलिड के अंदर, आयनिक सॉलिड में जो डिफेक्ट अराइज होता है उसमें हम सबसे पहले Schottky defect पढ़ रहे हैं जिसमें इक्वल नंबर में केटायन और एनायन को मिस, का मिसिंग दिखाना है। तो ऐसी स्थिति में हम मेटल आयन को एम प्लस से दिखाएंगे और मेटल पर जनरली आयनिक बॉन्ड किसके किसके बीच बनता है, मेटल आयन और नॉन मेटल आयन के बीच। मेटल पर जनरली पॉजिटिव चार्ज रहता है और नॉन मेटल पर जनरली नेगेटिव चार्ज रहता है। तो हम कुछ आयन को दिखाते हैं, जैसे मान लीजिए M plus X minus, M plus X minus, इस तरह से हम मान लीजिए कि एक लाइन लेना शुरू किए मेटल आयन का और नॉन मेटल आयन का, और एक रेगुलर अरेंजमेंट में हम इसको अरेंज कर रहे हैं। यहाँ क्या होगा बताइए, एम प्लस अल्टरनेट पोजीशन पर आपको यहाँ डालना होगा ताकि वह एक परफेक्ट सॉलिड बन सके। ज़्यादा लाइन नहीं, बस चार लाइन ही खींचेंगे, जिससे समझ में आपको आ जाएगा। ज़्यादा कलाकारी करने की ज़रूरत है नहीं वास्तव में।
पहले आप ये बताइए कि ये रेगुलर अरेंजमेंट है या इरेगुलर अरेंजमेंट है? ये एक रेगुलर अरेंजमेंट है, तभी तो सबको हम कौन कहाँ होना चाहिए वो पता चल रहा है पहले। अब जैसे आपसे कोई पूछे कि यहाँ कौन होगा, यदि ये रेगुलर अरेंजमेंट है तो आप बता सकते हैं कि यहाँ कौन होगा। यहाँ कौन होगा? एम प्लस होगा। तो ड्यू टू रेगुलरिटीज आप बता रहे हैं कि एम प्लस होगा, नहीं तो आप एक्स माइनस भी कर सकते थे, पहला चीज़। दूसरा, अभी जिसको जहाँ होना चाहिए वो अभी वही है, अपने जगह को छोड़ा नहीं है। अब ऐसी स्थिति में यदि हम इसको एक दूसरे को बॉन्ड से दिखा दें कुछ इस तरह से, ये सब आपस में जुड़ा हुआ है, बुक में देखिएगा इस तरह से जोड़ के दिखाता है। पहले आप ये बताइए कि आयनिक आयनिक सॉलिड का ये कितना लेयर बना अभी? ये एक लेयर है, नहीं है जी? अच्छा, कोई थ्री डायमेंशनल सॉलिड जब आप बनाओगे तो एक लेयर से तो काम चलेगा नहीं। अब क्या करना है कि इसी के जैसा एक और लेयर बनाइए और इस लेयर के ठीक ऊपर पर उसको डाल दीजिए, फिर एक लेयर बनाइए ऊपर डाल दीजिए, तो थ्री डायमेंशनल फिगर हो जाएगा। और हमारी क्षमता नहीं है कि हम उस चीज़ को वहाँ पर थ्री डायमेंशनल चीज़ को यहाँ पर बनाएं, और गलती से बना भी दें तो ये इतना कॉम्प्लेक्स फिगर हो जाएगा कि वो आपको स्पष्ट समझ में नहीं आएगा। तो हम एक लेयर से ही इस चीज़ को समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हम इसको कह सकते हैं कि यह एक परफेक्ट सॉलिड है, क्योंकि जिसको जहाँ होना चाहिए था वो वहाँ पर उपस्थित है। तो ये हो गया परफेक्ट सॉलिड। अब हम इस एक ऐसा सॉलिड बनाएंगे जो शॉटकी दो Schottky defect के साथ आएगा। अब हम जैसे क्या करते हैं सुनो, मान लो कि यहाँ से हम m plus को गायब कर देते हैं और यहाँ से x minus को गायब कर देते हैं, तो इक्वल नंबर में केटायन और एनायन मिस किया। तो ऐसी स्थिति में m plus x minus m plus x minus, और जरूरी नहीं है यहाँ से यहाँ से कहीं से दो जगह से आप गायब कर दीजिए। जैसे मान लीजिए कि m plus को हमने यहाँ से गायब कर दिया, तो बताओ यहाँ पर वैकेंसी क्रिएट हो जाएगा? यहाँ पर क्या लिखेंगे बताओ तो, x माइनस एम प्लस, फिर यहाँ m plus, यहाँ क्या है x minus m plus x minus, यहाँ से m plus ना गायब हुआ है तो x माइनस को कहीं से गायब करना है। मान लीजिए उसको हम यहाँ दिखा देते हैं, यहाँ पर क्या होना आएगा, x minus m plus gap होगा यहाँ और फिर यहाँ m plus होगा। अब हम इस सब को आपस में जोड़ देते हैं, तो यहाँ भी एक लेयर बना। अब देखिए इस लेयर में वैकेंसी क्रिएट हुआ है कि नहीं? इसी ये जो वैकेंसी आप देख रहे हैं, ये जो खाली जगह देख रहे हैं, इसी को कहा जाता है लैटिस होल।
क्योंकि यहाँ पर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स को होना चाहिए था लेकिन कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स नहीं है। अब मान लीजिए आप कि इस एक लेयर में दो जगह वैकेंसी क्रिएट है। अब यदि हम एक ऐसा लेयर ठीक इसके ऊपर डाल दें और एक ऐसा लेयर ठीक इसके नीचे डाल दें, फिर एक लेयर हम ये वाला डाल दें जिसमें वैकेंसी क्रिएट है, तो बताइए आपको ऐसा नहीं लगता है कि पूरे सॉलिड में जहां तहां वैकेंसी क्रिएट हो जाएगा और equal number of cation and anion अपने नॉर्मल लैटिस साइट से मिसिंग होंगे? तो ऐसी स्थिति में इसी सॉलिड को कहा जाएगा कि ये डिफेक्टिव सॉलिड है। और किस तरह का डिफेक्ट इसमें अराइज हुआ है, Schottky defect. तो यहां हम कह सकते हैं सॉलिड विथ Schottky defect. क्या समझ में आया ये? सुनिए, जिस नॉर्मल लैटिस साइट पर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स को होना चाहिए था लेकिन नहीं है, उस पॉइंट को हम लोग लैटिस होल कहते हैं। पहला चीज। दूसरा चीज, क्योंकि equal number of cation and anion अपने नॉर्मल लैटिस साइट से मिसिंग है, तो ऐसी स्थिति में ये पूरा का पूरा सॉलिड इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा, क्योंकि केटायन जितना भागा उतना ही एनायन भागा, तो उसमें चार्ज कोई ना ज्यादा हुआ ना कोई कम हुआ, तो पूरा का पूरा सॉलिड इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। और अगली बात, यदि सेम नंबर में केटायन और एनायन मिस हो रहे हैं तो इसकी स्टोइचियोमेट्री भी बाधित नहीं होगी। स्टोइचियोमेट्री डिस्टर्ब होगा क्या? यही चीज आपको हम कल समझा रहे थे। और लास्ट बात बताइए कि यदि नॉर्मल लैटिस साइट पर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स को होना चाहिए था लेकिन नहीं है, तो ऐसी स्थिति में इस परफेक्ट सॉलिड के साथ यदि हम इस इम्परफेक्ट सॉलिड का कंपैरिजन करें तो बताइए दोनों के डेंसिटी में फर्क पड़ेगा कि नहीं? किसका डेंसिटी ज्यादा होगा और किसका डेंसिटी कम होगा? इसका डेंसिटी कम हो जाएगा और इसका डेंसिटी ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से क्या है कि बीच बीच में कहीं कहीं गैप बना हुआ है। अब जैसे मान लीजिए कि कोई राजमिस्त्री दीवार जोड़ रहे हैं और वो जहां तहां क्या कर रहे हैं कि ईंटा को छोड़ दे रहे हैं, बीच में होल छोड़ दे रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में दीवार कमजोर होगा, उस जगह पर उसकी डेंसिटी भी कम होगी, तो डेफिनेटली वो दीवार उतना मजबूत नहीं होगा जितना वो पूरा का पूरा सॉलिड बना देता तो होता। तो यही अंतर है। आप इस दोनों फिगर को बनाइए तो पहले इसको भी लैटिस होल बोलेंगे, इसको भी लैटिस होल बोलेंगे। जितना अनऑक्यूपाइड साइट होगा वो सब का सब लैटिस होल कहलाएगा।
आप लोग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं? एक दो दिन के अंदर टेस्ट होगा आप लोगों का। कम नंबर आएगा, गार्जियन से बात करवाना होगा, नहीं तो भगा देंगे। ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। कम से कम फिफ्टी परसेंट नंबर तो आपको आना ही चाहिए। चेंज करें इसको। आप लोग खेसा कर रहे हैं जो इंडिकेट कर रहा है कि आप निश्चिंत हो चुके हैं उतार के, क्या ऐसा ही है ना? दोनों काम साथ साथ कर रहे हैं, समय का सदुपयोग कर रहे हैं। हम भी करेंगे सदुपयोग दो तीन दिन में। चल जाइए। कोई Schottky वर्ड का मतलब मत पूछने लगना, ये साइंटिस्ट का नाम है।
देखिए आगे लिखा हुआ है the defect arises due to missing of constituent particles from normal lattice site. ये जो डिफेक्ट एराइज होता है ये क्यों क्यों एराइज होता है? Due to missing of constituent particles from normal lattice site, जहां रहना चाहिए था वहां नहीं है। आगे लिखा हुआ है द लैटिस साइट, या इसी को आप पॉइंट भी कह सकते हैं, द लैटिस साइट और lattice point which are unoccupied is called lattice vacancy और लैटिस होल। लिखिए तो पहले इस स्टेटमेंट को एक एक करके लिखते जाइए, समझते जाइए। The lattice site or lattice point which are unoccupied is called lattice vacancy or lattice hole. नीचे एरो देके लिखेंगे, ये स्टेटमेंट पूरा हुआ। देखिए तो डेंसिटी ऑफ सॉलिड, नीचे एरो देके लिखना, density of solid decreases, density of solid decreases due to Schottky defect. Density of solid decreases due to due to Schottky defect.
नीचे एरो देके लिखिए, whole crystal remains electrically neutral due to missing of equal number of cation and anion. मतलब ये कि डिफेक्ट आने के बावजूद भी किसी तरह का कोई चार्ज हावी नहीं होता है सॉलिड पर, क्योंकि इक्वल नंबर में ये दोनों मिस होते हैं। और इसका लास्ट दो पॉइंट है, इसमें general condition for Schottky defect है। Schottky defect होने की क्या शर्तें हैं इसके बारे में बातें होंगी। इसकी मात्र दो शर्तें हैं। पहला ये कि सॉलिड का कोऑर्डिनेशन नंबर हाई होना चाहिए, और दूसरा ये कि केटायन और एनायन का जो साइज है वह आपस में लगभग बराबर होना चाहिए। आगे लिख लेंगे general condition for Schottky defect. Board exam में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, दो नंबर में, दो नंबर में यदि क्वेश्चन पूछेगा तो आपको पूछेगा what is Schottky and Frenkel defect, बस इतना पूछ के छोड़ देगा, दो नंबर में पूछेगा तो। आगे पूछेगा what is major differences between them, ये भी यदि इतना पूछता है तो ये भी मात्र दो ही नंबर का आएगा। आगे फिर यदि क्वेश्चन करेगा, पूछेगा आपसे कि what is condition for Schottky and Frenkel defect, तो ये भी दो ही नंबर का पूछेगा। यानी यहाँ से तीन क्वेश्चन दो नंबर का पूछा जा सकता है। Schottky और Frenkel defect क्या है पहला, दोनों में डिफरेंस क्या है दूसरा, और दोनों के लिए शर्त क्या है तीसरा। और जब इस तीनों को कंबाइंड कर देता है तब ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन हो जाता है और ये पाँच नंबर का चला जाता है। और ये दोनों टाइप का क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसलिए हम अभी से आपको सचेत कर रहे हैं। ये टॉपिक भी, भी आया है जो आज पूरा क्लास में आप पढ़ेंगे बोर्ड एग्जाम के लिए, आईआईटी के लिए नहीं। क्या पूरा हो गया ये? जो भी लोग इस चैप्टर में नए हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, बस दो, दो तीन दिन इंतजार कर लीजिए, नया चैप्टर स्टार्ट होने वाला है। और जिनका छूटा है यूट्यूब पर लेक्चर देख लीजिए, सारा लेक्चर पब्लिक किया हुआ है। अभी ये चैप्टर अब समाप्ति पर है तो समझ में आएगा नहीं, या थोड़ा बहुत आ गया तो मत समझिएगा कि आप chemistry समझ रहे हैं, तो ऐसे ही समझ में आ गया क्योंकि ये सब बहुत हल्का चीज़ है। तो यही पूरा का पूरा टर्म Schottky defect से संबंधित था। इसका कुछ एग्जाम्पल आप लिख लीजिएगा, किस तरह के सॉलिड में इस तरह का डिफेक्ट पाया जाता है इसके बारे में। हो गया लिखा हुआ एग्जाम्पल लिखिए N A C L, K C L, K B R, C S C L, E T C, ऊपर लिखा हुआ है N A C L, K C L, K B R, C S C L, E T C.
ये सेंटेंस आप पहले ही लिख चुके हैं, इस सेंटेंस में कुछ ग्रामेटिकली एरर भी है, आप इसको छोड़ दीजिएगा, ये लिख चुके हैं आप। एग्जाम्पल लिख लिए, हेडिंग डालिए B number, Frenkel defect. Define कीजिए इसको, डिफाइन कीजिए और डिफाइन करके खुद से समझने का प्रयास कीजिए कि वो क्या लिखा हुआ है। ये सब चीज़ यदि लिखा हुआ मिल जाए तो आप खुद भी समझ सकते हैं। हालांकि हम समझाएंगे, ऐसा नहीं है कि हम छोड़ेंगे, पहले आप इसको लिख लीजिए और समझने का खुद से प्रयास कीजिए। पिछला डिफेक्ट जो आप Schottky defect पढ़े थे उसमें क्या हुआ था कि इक्वल नंबर में केटायन और एनायन अपने नॉर्मल लैटिस साइट से अनुपस्थित था और वहां पर आपने देखा कि सॉलिड की डेंसिटी घट रही थी। अब थोड़ा इसको समझिए Frenkel defect को। Frenkel defect सॉलिड क्रिस्टल में एक ऐसा डिफेक्ट होता है जिसमें कोई कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल सॉलिड के बाहर नहीं होता है, लेकिन कुछ कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स अपने नॉर्मल साइट पर ना रहकर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के इंटरस्टिशियल साइट में चला जाता है। और यह डिफेक्ट सिर्फ एक ही कंडीशन में एराइज होता है जब केटायन का साइज एनायन के साइज से काफी छोटा हो, क्योंकि साइज जब तक छोटा होगा नहीं तब तक किसी भी इंटरस्टिशियल पोजीशन में ऑक्यूपाई करना उसके लिए पॉसिबल नहीं है। अब हम क्या कहना चाह रहे हैं आप फिगर से समझिए, फिर हम इस डेफिनेशन पर आएंगे। बताइए, ये एक परफेक्ट सॉलिड है, इसमें किसी प्रकार का कोई डिफेक्ट नहीं है। अब हम इसमें दिखाएंगे सॉलिड विथ Frenkel defect, तो उसमें हमको क्या करना है वो समझिए। यहाँ पर क्या होना चाहिए था? एक्स माइनस, एक्स माइनस हम यहाँ पर देंगे, मतलब एक्स माइनस है यहाँ। यहाँ पर क्या होना चाहिए था? एम प्लस, यहाँ पर हम एम प्लस नहीं देंगे, उसी एम प्लस को इस बीच में, इस बीच में या इस बीच में कहीं भी लैटिस पॉइंट के बीच में जो खाली जगह होता है, आप किसी भी स्फेरिकल चीज को जब आप अरेंज करेंगे तो बीच में जहां तहां जगह बचता चला जाएगा ना, उस जगह में यदि केटायन इंटर कर जाता है तो ऐसी स्थिति में इसी डिफेक्ट को हम क्या बोलते हैं? Frenkel defect. तो बताइए दोनों डिफेक्ट में क्या डिफरेंस आपको, मतलब मेन डिफरेंस आपको क्या नजर आया और सिमिलरिटीज क्या है? वहां पर पूरा का पूरा सॉलिड इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था due to same number of missing cation and anion. इसमें भी इलेक्ट्रिकली ये न्यूट्रल रहेगा क्योंकि इसमें कोई गायब हुआ ही नहीं है, एक जगह से गायब हुआ है तो वो किसी अन्य इंटरस्टिशियल पोजीशन पर उपस्थित है। पहला ये सिमिलरिटी, ये उसमें सिमिलरिटीज है कि वो क्या बराबर है दोनों में, क्या समानता है। अंतर क्या है, वहां पर दोनों का दोनों गायब हुआ सॉलिड सिस्टम से ही बाहर चला गया, यहाँ पर गायब होकर गया नहीं है बाहर, वो भी अभी भी अंदर में उपस्थित है। इसका मतलब है कि उसका मास कंज्यूम किया जाएगा डेंसिटी निकालते वक्त। तो ऐसी स्थिति में Frenkel defect जब एराइज होगा तो किसी प्रकार का डेंसिटी उसका बाधित नहीं होगा, इसका मतलब डेंसिटी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। दूसरा, दूसरा चीज ये, तीसरा चीज एक बात बताइए कि जैसे वहां पर बॉल जो रखा हुआ है, हम पीछे आपको सारा बात समझा चुके हैं। तीन बॉल को मान लीजिए कि हम ट्रायंगल टाइप से नीचे एक सरफेस पर रख लें और ऊपर से एक बॉल डाल दें तो याद कीजिए वो टेट्राहेड्रल वॉइड बनता था, तो वही इंटरस्टिशियल पोजीशन हुआ। अच्छा आप बताइए कि क्या उसी साइज का बॉल उस बीच में जा सकता है? कभी भी कभी नहीं जा सकता है। इसका मतलब यह है कि ये डिफेक्ट तभी एराइज होगा जब केटायन का साइज काफी छोटा हो। किसके साइज से? एनायन के साइज से, क्योंकि केटायन का साइज जनरली छोटा ही होता है एनायन के साइज से। और यदि ऐसा हुआ तो ऑटोमेटिक है उसका कोऑर्डिनेशन नंबर लो हो जाएगा। है कि एक छोटा साइज चार गो से घिरा है तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार होगा, लेकिन यदि मान लीजिए समान साइज का है, यदि वो सिंपल क्यूबिक में गया तो कोऑर्डिनेशन नंबर छः होगा, बीसीसी में गया तो कोऑर्डिनेशन नंबर एट होगा, एफसीसी में गया तो कोऑर्डिनेशन नंबर ट्वेल्व होगा। तो आप याद कीजिए वहां पर जब आप general condition of, uh, Schottky defect लिख रहे थे तो वहां पर आप क्या लिखे थे? Size of cation and anion are almost same, वहां पर दोनों का साइज समान होना चाहिए था। यहाँ पर क्या होना हो, होना चाहिए कंडीशन में? Size of cation is smaller than, than the size of anion. और दूसरा coordination number of solid must be low, वहां पर था हाई, यहाँ पर क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए। तो यही सब बात आगे लिखा हुआ मिलेगा। तो हम यदि इसको समझें, अब देखिए लिखा हुआ है कि the defects arises when an ion is missing from its normal site and occupies the vacant interstitial site between the lattice point is known as Frenkel defect. मतलब यह यह डिफेक्ट तब, यह डिफेक्ट तब एराइज होता है जब कोई आयन अपने नॉर्मल लैटिस साइट पर नहीं रहकर दो एटम के इंटरस्टिशियल पोजीशन को ऑक्यूपाई कर लेता है या उसके इंटरस्टिशियल पोजीशन में चला जाता है, तो इसी डिफेक्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, Frenkel defect. अब देखिए Frenkel defect में एक बात यहाँ लिखा हुआ नहीं है, लेकिन ये समझने वाला बात है, जरूरी नहीं है कि हर बात लिखा हुआ ही मिले। केटायन का साइज छोटा होता है, एनायन का साइज बड़ा होता है। तो जब भी ये मिसिंग केटायन होंगे, सॉरी जब भी ये मिसिंग आयन होंगे तो वो हर हाल में क्या होगा, केटायन। तो जनरली इसमें ना केटायन अपने नॉर्मल लैटिस साइट से नहीं रखकर इंटरस्टिशियल पोजीशन में चला जाता है। क्लियर है ये? तो यहाँ आपको पहले ये लिख चुके हैं ना, पहले फिगर बनाइए तो एक बार फिर से, पहले आप परफेक्ट सॉलिड बनाइए, तो साइड में बनाइए परफेक्ट सॉलिड, और इधर आपको बनाना पड़ेगा सॉलिड विथ Frenkel defect, उसको हम बाद में बना लेंगे। पहले आप सिर्फ इस वाला फोटो को बनाइए। तो परफेक्ट सॉलिड बनाकर जब तुम डिफेक्ट को दिखाओगे ना तो वो तुमको स्पष्ट दिखेगा कि क्या अंतर है दोनों में, इम्परफेक्ट सॉलिड में और परफेक्ट सॉलिड में। हालांकि ये दोनों तो हल्का है, ये आपको ऐसे भी समझ में आ जाएगा। आगे थोड़ा है कुछ कुछ बात टफ टफ, वो सब फोटो से थोड़ा ज़्यादा और क्लियर हो जाता है। लिखिए नीचे में परफेक्ट सॉलिड। अब जो हम डिफेक्टिव सॉलिड बनाएंगे विथ Frenkel defect, उसमें देखिए क्या करना है। M plus X minus M plus X minus इस तरह से लिखते हैं। कहीं से एक, कहीं से एक केटायन को आप निकाल दीजिए। चलिए तीसरा लाइन से कहीं हम गायब करेंगे इसको। M plus x minus, यहाँ एम प्लस आना चाहिए ना, यहाँ पर मान लो हम वैकेंसी क्रिएट कर देते हैं एक्स माइनस, क्या होगा यहाँ, X minus M plus X minus. देखिए इसको दिखाया कैसे जाता है। सबसे पहले तो सबको हम एक दूसरे से जोड़ देते हैं, क्योंकि लेयर बनाते वक्त ये सब देखने में भले अलग-अलग लग रहा हो, लेकिन ये सब आपस में एक दूसरे के काफ़ी सटा हुआ होता है, बीच में इतना गैप नहीं रहता है। लेकिन गैप नहीं देंगे तो फिर समझ में ढंग से नहीं आएगा, इसीलिए गैप देना हमारी मजबूरी है। देखिएगा इधर मिसिंग कौन है, मेटल आयन। मेटल आयन को क्या कीजिए, आप कहीं भी दिखा दीजिए, जैसे हम मान लीजिए इस बीच में दिखा देते हैं मेटल आयन को। ये मेटल आयन यहाँ रहना था, ये भाग के चला गया है यहाँ। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, देखिएगा इधर, इसको हम लोग इस तरह से ना घेर देते हैं।
इसके घेरने से क्या होता है कि किसी भी आदमी का सामने नजर पड़ जाता है, उसको लग जाता है कि यहाँ कुछ विशेष बात। क्या विशेष है वहां? यहां से जो केटायन निकला है वो उसी जगह पर जाके गया है। ऐसे लंबा चौड़ा तुम फिगर बना दो और उसमें एगो केटायन कहीं बीच में दिखा दो तो लगेगा कि कुछ एक्स्ट्रा है नहीं। नजर कैसे पड़े ये जरूरी है। तो ये थोड़ा स्किल होना चाहिए ताकि सामने वाला आदमी आपकी बात को समझ सके। तो इस फिगर को बनाएंगे और इस फिगर के साथ लिखेंगे solid with Frenkel defect. Figure को ज़्यादा कंपैक्ट नहीं करना है, बस हम ऐसे ही कर दिए, बैठल हमको नहीं मन लग रहा था, तुमको भी नहीं मन लगे तो करते रहो। यहां पर हम लोग लिख सकते हैं density of solid remains unaffected. नीचे लिखिए तो ड्यू टू Frenkel defect, नीचे एरो देके लिखेंगे due to Frenkel defect comma density of solid, due to Frenkel defect comma density of solid remains unaffected. मतलब Frenkel defect से डेंसिटी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। Density of solid remains unaffected.
अच्छा ये बताइए, एक होता है इफेक्ट, एक होता है अफेक्ट, दोनों का क्या मतलब है? दोनों का मतलब सेम ही है, प्रभावित करना या प्रभाव पड़ना। फिर दोनों में अंतर क्या है? ये पॉजिटिव सेंस में आता है और ये निगेटिव सेंस में आता है। तो डेंसिटी वगैरह यदि प्रभावित हो रहा है या नहीं प्रभावित हो रहा है तो वो निगेटिव सेंस ही हुआ, इसीलिए हम लोग वहाँ पर लिखेंगे अनअफेक्टेड। हालांकि ये सब बात आप समझते होंगे, ये इंग्लिश ग्रामर है या इंग्लिश वर्ड है, आप इसको बेहतर समझ सकते हैं हमसे, चूँकि आप पढ़ते हैं, हमको पढ़े हुए बहुत दिन हो गया। खैर आगे बढ़े, स्टार लगाइए, लिखिए तो लिखेंगे condition for, condition for Frenkel defect. पहला लिखा हुआ है coordination number should be low, और दूसरा लिखा हुआ है anions are much larger than the cations. कुछ एग्जांपल लिखा हुआ है AgCl, AgBr, AgI, ZnS। इसमें ध्यान रखिएगा एगो AgBr को, ये एक्सेप्शनल है, इसमें दोनों टाइप का डिफेक्ट पाया जाता है, Frenkel defect भी और Schottky defect भी। इसका कारण यह है कि केटायन का साइज बहुत ज़्यादा छोटा नहीं होता है एनायन से, जबकि Frenkel defect के लिए ये ज़्यादा फेवर करता है जब एनायन का साइज ज़्यादा बड़ा हो केटायन से। जो भी लोग आईआईटी या मेडिकल का पेपर देना चाहते हैं आगे, आप लोग क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिए आईआईटी का और, अ, नीट का, और क्वेश्चन बनाइए जो जो चैप्टर पढ़ाई हो गया है। नहीं समझ में आता है तो पूछिए। संडे संडे क्लास सब दिन होता रहेगा और आईआईटी एडवांस लेवल या जो भी आईआईटी का क्वेश्चन होगा वो संडे संडे ही सॉल्व किया जाएगा। बाकी रेगुलर क्लास में जैसे चल रहा है वैसे चलता रहेगा, तो सबका काम हो जाएगा। जो बोर्ड लेवल के हैं वो रेगुलर क्लास में रह लेंगे, जो आईआईटी और मेडिकल में जाना चाहते हैं वो उस लेवल में आ जाएंगे। इसके लिए कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं है, आपको पहले बोला गया था कि इस पर हम लोग काम करेंगे, काम कीजिए। हो गया लिखा हुआ। अब बताइए यहाँ पर सुनिए प्लीज, शांत रहिए, बार बार बोलना पड़ता है, लाज नहीं लगता है तुम लोगों को? गधा इतना बड़ा हो गया है, बार बार यही बोलना पड़ता है कि शांत रहिए।
सुनेंगे। यहाँ पर Schottky defect और Frenkel defect को डिफाइन किया गया, उसके बाद दोनों का कंडीशन प्रॉपरली लिखा गया। लेकिन अब जब आप इस थ्योरी को आगे बढ़ाएंगे तो इस थ्योरी में आपको कहीं पर difference between Frenkel defect and Schottky defect नहीं आएगा। अब देखिए सीधा दूसरा नंबर का टॉपिक आ गया, याद कीजिए दूसरा टाइप कौन सा था, Non stoichiometric defect. लेकिन यहाँ पर एक टॉपिक बचा हुआ रह गया, difference between Schottky defect and Frenkel defect. क्या इस डिफेक्ट को आप खुद से निकाल नहीं सकते हैं इससे? इसमें तीन मेन डिफरेंस है। एक में डेंसिटी घटता है, एक में डेंसिटी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। एक का कोऑर्डिनेशन नंबर हाई होना चाहिए, दूसरे का लो होना चाहिए। जो इसका कंडीशन है ना दोनों का, वही उसका डिफरेंस भी है। एक में देखिएगा साइज दोनों का बराबर होना चाहिए, एक में साइज केटायन का छोटा होना चाहिए और एनायन का बड़ा होना चाहिए। कुछ एग्जाम्पल तो ये दो नंबर में पूछा जाता है। तो आप उम्मीद करते हैं कि यदि आपसे डेंसिटी सॉरी डिफरेंस पूछे तो आप वहां से खुद से क्वेश्चन से मतलब उस थ्योरी से निकाल सकते हैं। देखेंगे दो number heading Non stoichiometric defect. अब ये जो Non stoichiometric defect है, ये एक ऐसा डिफेक्ट होगा जिसमें कोई एक आयन गायब होगा, या तो मेटल का आयन गायब हो जाए यानी पॉजिटिव चार्ज वाला आयन गायब हो जाए, या फिर निगेटिव चार्ज वाला गायब हो जाए। क्योंकि कोई एक गायब होगा तभी ना स्टोइचियोमेट्री डिस्टर्ब होगा। और स्टोइचियोमेट्रिक डिफेक्ट एक ऐसा डिफेक्ट होता है क्रिस्टल सिस्टम का जिसमें सॉलिड की या कंपाउंड की स्टोइचियोमेट्री बाधित हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है। अच्छा, पिछला दोनों केस में देखें स्टोइचियोमेट्री डिस्टर्ब कैसे नहीं हुआ, गायब हुआ तो सेम नंबर में गायब हुआ तो भी डिस्टर्ब नहीं हुआ, और दूसरे में गायब हुआ तो पूरा का पूरा गायब नहीं हुआ, एक जगह से गायब होकर दूसरे जगह पर चला गया। तो सॉलिड के यदि हम कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स की गिनती करें तो वो तो आ ही जाएगा, कंज्यूम हो जाएगा वो, तो वहां पर स्टोइचियोमेट्री बाधित नहीं हो रहा था, यहाँ पर स्टोइचियोमेट्री बाधित होगा, इसलिए लिखा हुआ है the defect which disturb the stoichiometry of the compound are called non stoichiometric defect. ये दो तरह का होता है, एक होता है मेटल एक्सेस डिफेक्ट और एक होता है नॉन मेटल एक्सेस डिफेक्ट। और ये दोनों डिफेक्ट दो दो तरीके से अराइज होता है, यानी यहाँ पर आप चार टॉपिक पढ़ेंगे और उसके बाद इंप्योरिटीज डिफेक्ट पढ़ेंगे, उसके बाद मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, फिर इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी, चैप्टर समाप्त हो जाएगा। इसमें एक चैप्टर, एक टॉपिक है बैंड थ्योरी, जो फिजिक्स से संबंधित है। इंसुलेटर वगैरह, वहां पर इंसुलेटर, कंडक्टर, ये क्या बोलते हैं, कंडक्टर और सेमीकंडक्टर, इसके बारे में पढ़ना है। फिजिक्स में आप एन टाइप और पी टाइप सेमीकंडक्टर पढ़े होंगे, या हो सकता है पढ़े, नहीं पढ़े होंगे तो पढ़ेंगे। तो N type P type semiconductor यहाँ भी बताना है, और हम उम्मीद करते हैं कि आप एन टाइप सेमीकंडक्टर और पी टाइप सेमीकंडक्टर को फिजिक्स से भी बेहतर आप यहाँ पर समझेंगे, क्योंकि ये वास्तव में ओरिजिन जो है ना एन टाइप और पी टाइप का, वो chemistry ही है। उन सब चीज़ों को हम एक एक करके देखेंगे आगे के दो क्लास में।
उम्मीद रखिए फ्राइडे से क्लास आपका स्टार्ट होगा वो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का। क्या ये लिख चुके हैं आप? तो इसमें दो टाइप होता है। पहला टाइप लिखिए तो मेटल एक्सेस डिफेक्ट, और आप यहीं पर रुकिए हेडिंग डाल के। Stoichiometric defect के अंतर्गत कुल चार टॉपिक आएगा और चारों कैसे आएगा पहले आप उसको समझ लीजिए। ये हेडिंग हो गया क्या? मिटाऊं इसे। देखो यहाँ बताइए, ये परफेक्ट सॉलिड है ना? हम चाहते हैं कि इसमें मेटल एक्सेस डिफेक्ट आ जाए। नाम से स्पष्ट है, मेटल एक्सेस यानी कौन सा आइटम ज्यादा हो जाए। एक चीज देखो, स्टोइचियोमेट्री डिस्टर्ब करने के लिए किसी एक को तो ज्यादा होना पड़ेगा। तो मान लीजिए कि मेटल एक्सेस हो जाए। मेटल एक्सेस दो तरीके से हो सकता है, कैसे कैसे वो देखिए। यदि हम एक एनायन को इसके नॉर्मल लैटिस साइट से निकाल दे तो एक एनायन निकलेगा तो ऑटोमेटिक एक मेटल ज्यादा हो जाएगा। तो ये हो सकता है due to anionic vacancies, metal excess defect arise हो सकता है due to anionic vacancies, anion अपने जगह से खाली हो जाए। पहला तरीका ये है। दूसरा तरीका Frenkel defect वाला है। Frenkel defect में क्या होता था कि नॉर्मल लैटिस साइट से मेटल आयन निकलता था और किसी अन्य स्थल पर चला जाता था। ऐसा भी तो हो सकता है कि बिना निकले एक एक्स्ट्रा घुस गया हो, हाँ या ना? तो वैसे स्थिति में जिसको जहाँ रहना चाहिए वहाँ है, लेकिन साथ साथ एक अतिरिक्त मेटल का आयन इंटरस्टिशियल पोजीशन में चला गया। तो बताइए दो तरीके से ये अराइज हुआ कि नहीं हुआ? एक एराइज हुआ metal excess defect arises due to anionic vacancies, और दूसरा metal excess defect arises due to extra metal ion occupy the interstitial position between lattice point. किसी भी सॉलिड में किसी भी जगह पर इस बीच में इस बीच में कहीं भी आ जाए तो जो जहाँ है। अब बताइए कि एक स्थिति में डेंसिटी घट जाएगा और एक स्थिति में डेंसिटी बढ़ जाएगा, जितना होना चाहिए उससे ज्यादा ना हो जाएगा। एक ये है। तो आप एक देखें मेटल एक्सेस डिफेक्ट जो दो तरह से अराइज होगा। एक होगा नॉन मेटल एक्सेस डिफेक्ट, एक बार आपने मेटल को ज्यादा किया, दूसरी बार आप किसको ज्यादा करेंगे? नॉन मेटल को। न, फिर भी वो भी वैसे ही होगा। नॉन मेटल को ज्यादा करना है तो एक कैटायनिक वैकेंसी क्रिएट कर दीजिए, एम प्लस निकाल दीजिए, एक ये हो सकता है। और एक दूसरा हो सकता है कि एस एक्स माइनस यानी कोई एनायन किसी इंटरस्टिशियल पोजीशन में चला जाए। हालाँकि ये प्रैक्टिकली कभी भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि केटायन का साइज छोटा होता है, एनायन का साइज बड़ा होता है, ये कभी भी उसमें फिट बैठेगा नहीं। इसीलिए अभी तक कोई ऐसा सॉलिड नहीं पाया गया है जिसमें उस टाइप का जो चौथा टाइप बताया उस टाइप का डिफेक्ट हो। इन सब चीज़ों पर हम लोग काम करेंगे नेक्स्ट क्लास में, आज नहीं। आज के लिए बस इतना है।